नमस्कार दोस्तों, जय बजरंगबली। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगले सात दिनों में विश्व का सबसे बड़ा चमत्कार होने वाला है। ऐसी घटना होगी जिसके बारे में शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। देखिए, याद रखें कि आपके जीवन में जब भी कोई तकलीफ आती है तो उसका कोई ना कोई मतलब अवश्य ही होता ही होता है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ हम आपको बता दें, आपकी ज़िंदगी में जो ये बड़े चमत्कार होते हैं, इसके बारे में हम अपनी आम आँखों से नहीं देख सकते हैं। इसके लिए भक्ति भाव का होना बहुत आवश्यक है। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि आप आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय माता दी के जयकारे ज़रूर लगाएँ, ताकि माता रानी का सीधा और सही आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। देखिए दोस्तों, वक्त का पता नहीं लगता लोगों के साथ, लेकिन लोगों का पता लग जाता है वक्त के साथ। जीवन में जब भी आप आगे बढ़ते हैं तो आपको रोकने वाले हज़ार आएँगे, लेकिन आप केवल उसी का हाथ पकड़ना जो हज़ारों में भी आपको सबके सामने आगे बढ़ाने की ताकत रखता हो। एक चीज़ को हमेशा आपको याद रखना है, ये तरकीब है। जी हाँ दोस्तों, सर्वप्रथम है डर पर काबू। बुरा वक्त आने पर इंसान को सबसे पहले अपने डर पर काबू करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों डर व्यक्ति को अंदर से कमज़ोर बना देता है। नंबर दो पर आती है रणनीति। दोस्तों, अच्छी रणनीति कारण और निवारण के बारे में आत्म मंथन करके रणनीति तैयार करनी चाहिए। दोस्तों, बुरे समय को एक चुनौती की तरह देखना चाहिए और ठोस रणनीति के साथ में प्रहार करना चाहिए, तभी आप उस बुरे वक्त से बाहर निकल पाएंगे। नंबर तीन, साहस और संयम। साहस और संयम रखने से व्यक्ति हर मुश्किल का सामना डट कर करता है। तो दोस्तों, ये खास बातें यदि आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आपके साप्ताहिक राशिफल के बारे में, जिसमें आप लोगों को कुछ खास सावधानियां, इसके साथ ही कुछ खास और बड़े महासहयोग भी आप लोगों को मिलने वाले हैं। दोस्तों, आपको खजाने की भी प्राप्ति हो सकती है, इसलिए आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखें। दोस्तों, जीवन में हमेशा वाणी को संयम में रखना बहुत अनिवार्य होता है, क्योंकि वाणी से दिए हुए घाव कभी भी नहीं भरे जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को ये भी बताना चाहेंगे कि आप लोगों ने अपने जीवन में जितनी भी तकलीफ़ें देखी हैं, वे अब आप लोगों की समाप्त होने वाली है। कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिलने वाली है कि पूरा घर और परिवार नाचने लगने वाला है, क्योंकि ऐसे ग्रह गोचर बार-बार नहीं बना करते हैं। दोस्तों, अगले सात दिनों में सितारे पूरी तरह से आप लोगों के ऊपर मेहरबान हो रहे हैं।
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करती हूँ कि आज के इस वीडियो को आप लाइक अवश्य कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की जानकारी आपकी सोई हुई किस्मत को जगाने का कार्य करेगी। इसके साथ ही साथ आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ खास उपलब्धियों के बारे में बताएंगे, जिसमें दोस्तों पिछले कुछ समय में चल रही दुविधाओं का समाधान आपको जल्द ही मिलने वाला है। इसके साथ ही साथ धन प्राप्ति मिलकर दिशा में किए गए कार्य आपके सफल होने वाले हैं। दोस्तों, इसलिए जो हम आपको बता दें कि आपके नज़दीकी संबंधों के साथ में भी इस समय पर दोस्तों आपको विचार विमर्श करने की आवश्यकता है। पुराने बिगड़े चले आ रहे रिश्ते भी आज काफ़ी हद तक सुधर सकते हैं और दोस्तों उचित परिणाम भी आप लोगों को हासिल होने वाले हैं। बेहतरीन तरीके से दोस्तों आप अपने कार्य को अंजाम देने में काफ़ी हद तक सक्षम रहने वाले हैं। छुपी हुई प्रतिभा को पहचानने में भी आप काफ़ी सफल रहेंगे और दोस्तों आप हर काम में मन लगाएंगे, इसलिए आपका काम पूर्ण रूप से हो रहा है। लेकिन दोस्तों आपका आने वाले दिनों में मन थोड़ा सा व्यस्त रहने वाला है, इसलिए आपको थोड़ा सा काम की आवश्यकता रहने वाली है। दोस्तों लंबे समय से चली आ रही किसी भी चिंता से राहत मिलने की काफ़ी हद तक आशंका बन रही है। इन दिनों में आपको थोड़ा सा दर्द रह सकता है, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि सफलता मिलने की खुशी आप अपने सारे दुख तकलीफ दूर हटा देंगे और आपके ऊपर थकान बिल्कुल भी हावी नहीं होगी। अपने उद्देश्य पर आपको ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। दोस्तों ये आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। संतान पक्ष को लेकर के थोड़ी सी चिंताएं आपको रह सकती हैं, उनके साथ में वार्तालाप अवश्य कर लें। यह दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर रहेगा, वह आपके मन में खुशी की भी लहर दौड़ेगी। इसके साथ ही साथ दोस्तों आप सभी को बता दें कि विपरीत लिंगी लोगों के साथ में आपके संबंध काफ़ी हद तक मधुर बन जाएंगे। आप काफ़ी आकर्षित हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप उस काम के बारे में भी जागरूक रहेंगे जो आपको दूसरों के लिए और कार्यस्थल पर करना हो सकता है। पर दोस्तों आज के दिन आप लोगों को अपने आस-पास के सभी जो दोस्तों लोग हैं उनसे थोड़ा सा बचकर रहने की आवश्यकता है, नहीं तो वह आपकी सोच विचार पर हावी होकर आपसे कुछ गलत काम करने के लिए आपको प्रेरित कर सकते हैं। लड़ाई झगड़े की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। आर्थिक सुधार रहेगा, संतान के योग से शुभ समाचार मिलेंगे। दोस्तों जो लोग घर में ऑनलाइन कार्य करने के बारे में सोच रहे हैं उन्हें भी काफ़ी अच्छा खासा लाभ प्राप्त होने वाला है। बेरोजगार लोगों को भी अच्छा रोजगार मिलने के काफ़ी हद तक संकेत बने हैं। अविवाहित लोगों के विवाह की भी बात हो सकती है।
आज के दिन दोस्तों आप लोगों के लिए व्यस्तता भरा रहने वाला है। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को भी नौकरी मिलने की काफ़ी हद तक संभावना है। परिवार के सदस्य के साथ में किसी मांगलिक पुस्तक में सब लोग शामिल हो सकते हैं। आप अपने परिजनों से तोल मोल कर बोलें, यह आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। माता पिता के आशीर्वाद से आप जीवन साथी के लिए किसी छोटे मोटे व्यवसाय की शुरुआत कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को ये भी बता दें कि किसी को बिना मांगे सलाह ना दें, नहीं तो दोस्तों बाद में आप लोगों के लिए पछताना पड़ सकता है। दोस्तों, कैसे आप अपना दिन व्यतीत करें बता दें। सुबह उठें, नहाए धोएं, ईश्वर की पूजा करें, उनकी शरण में जाएं। दोस्तों, आप हर कार्य के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। याद रखें, आप कहीं घूमने भी निकल सकते हैं। बिजनेस में दोस्तों आपके द्वारा किए गए ठोस निर्णय बेहद सटीक साबित होने वाले हैं तथा कामयाबी भी हासिल होने वाली है। दोस्तों, नौकरी पेशा लोग वाद विवाद की वजह से मुसीबत में भी पड़ सकते हैं। दोस्तों, घर का माहौल अनुशासित व खुशनुमा रहने वाला है। प्रेम संबंधों में भी मर्यादा का आपको विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि आप लोगों के लिए नई उपलब्धियां आपका इंतज़ार कर रही हैं, इसलिए जल्दी जल्दी कोई कार्य शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो उसे भी प्रारंभ कर दीजिए। किसी भी संघर्ष से छुटकारा पाना चुटकी बजाने जितना आसान हो सकता है। नए परिवेश में ढलने के लिए आप पूरी तरह से तैयार हैं और दोस्तों आप अपने संबंधों को लेकर के काफ़ी गंभीर भी नज़र आ रहे हैं। अभी विवाह से जुड़ा हुआ कोई भी निर्णय लेने से बचने की आवश्यकता है, क्योंकि अंतरंग पल दोस्तों आपके रिश्ते को फ्रेश और जीवंत कर सकते हैं। दोस्तों, आज आपके लिए खुशियों भरा दिन है। जहां पर भी आप कार्य करने के बारे में सोच रहे हैं वहां आप लोगों को नई उपलब्धियां मिल सकती हैं, जहां आपके नए मित्र बन सकते हैं और आपके प्रतिद्वंदी भी आपकी सहायता करने के लिए अग्रणी रहेंगे। दोस्तों, आपका स्वीट हार्ट और मित्र आपकी मदद के लिए बिल्कुल ही तैयार रहने वाला है। नए रिश्ते को लेकर के आप उत्साहित हैं। आप अपने साथी के अपने प्रति भावनाओं को अच्छे से समझ सकते हैं और दोस्तों उसका तहे दिल से आप सम्मान भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपकी सोच आज अद्भुत रूप से साफ और स्पष्ट है और आज आप अपने कार्यों के आने वाले समय में लाभ का बिल्कुल ही ठीक अंदाज़ा आप लगा पाएंगे। इसलिए दोस्तों आज का दिन आपके रिश्ते में आने वाले अवसरों और निवेश का मूल्यांकन करके किसी सही निर्णय पर पहुंचने के लिए बिल्कुल सटीक रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में, प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जान लेते हैं।
तो दोस्तों, आप हाल फ़िलहाल में अपने जीवन में हर तरह के संबंधों को लेकर के आप लापरवाह रहे हैं, लेकिन दोस्तों आपको इस समय रहते हुए आगे हुई दूरी को कम करने के लिए कदम उठाने की आवश्यकता है। दोस्तों, आपके पार्टनर के आपके मुश्किल समय में आपका काफ़ी हद तक साथ दिया है, लेकिन आप उसे उसी उत्साह से उनका साथ नहीं दे पा रहे हैं। दोस्तों, आप केवल अपने साथी की कमियां ढूंढने में लगे हुए हैं। दोस्तों, आपने अभी तक इस बात पर शायद ध्यान नहीं दिया है कि उन्होंने स्वयं पर कितना सुधार कर लिया है। तो दोस्तों, ये था आपका साप्ताहिक राशिफल। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से ओम नमः शिवाय, जय माता दी अवश्य लिखें।